वेलकम बैक गाईज एक और नई वीडियो के अंदर और यार मैं आज आपको सिंपली बताऊंगा कि आप कैसे रेड डेड रिडम्शन टू जो है उसका क्रेश फिक्स कर सकते हो फिट गल का यह जो क्रेट वर्जन था रेड डेड रिडम्शन टू का रेड डेड रिडम्शन और बाद अपका ंदर परेड़ परसेंत क्रेंटी यह जोगा तो वीडियो को दिसलाइक कर देना बड़ मेरी गरेंटी है होगा अगर होता है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अब इम आपको simply बता देता हूँ कैसे crash fix होगा तो सारे steps follow करना simply आपको यहाँ पर आना है और अपने window defender wall पर जाना है search कर लेना है आ जाएगी मैंने पहले से किया हुगा है तो मैं सीधा चलता हूँ window defender wall यहाँ पर इस पर आने के बाद यार advance setting आती है आपको सीधा इस पर click करना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको दिखेंगे inbound rules simply आपको inbound rules पर click करना है inbound rules पर click करने के बाद आपको यहाँ पर new rule जो है वो add कर लेना है जैसे यह आप new rule add करते हो तो आपके पास चार उपशन आता है आपको प्रोग्राम पे क्लिक रखना है और नेक्स्ट कर देना है उसके बाद आपको एक पाद सेलेक्ट करना है जहाँ पर भी आपने Red Dead Redemption की फाइल रखी हुई है वहाँ पर आपको जाना है मेरी C-Drive में सेव थी तो मैं C-Drails में गया है और यहां पर जागे मैं अपना launcher select करूआ उसके बाद मैं open कर दोँआ उसके बाद मैं simply next करूआ next करने के बाद जहाँ पर मेरे को block the connection कर देना है allow की जगा block the connection यह करना बहुत जरूरी है block the connection कर लेना next कर देना उसके बाद ये सारी चीजे क्लिक रहनी तही है फिर से next करना है और next करने के बाद आप simply कोई भी नाम रख दो मैं red रखूँँगा कोई भी नाम रख सकते है आप जो चाहे उसके बाद आपको finish कर देना है उसके बाद दुबारा से आपको advance setting में जाना है और outbound rules होंगे उनके साथ भी आप आपको same काम करना है new rules जो है वो simply आप यहाँ पर add करोगे और फिर next कर दोगे और program फाइल तुबारा से अपना जो launcher है red dead का वो select करना है और open कर लेना है उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर block the connection रखना है block the connection के बाद वही सारी टिक रहनी चाहिए कोई भी आप एक नाम पिक कर दीजे और उसके बाद finish कर दे यह दो steps आपको बिल्कुल ध्यान से पूरे करने इन दो steps को आपको पूरा कर लेने के बाद एक और आखरी step बचता है वो step और कर लेना आपका काम जाए वो बिल्कुल पूरा हो जाएगा simply आपको यहाँ पर जाना है अपने control panels पे और control panel पे जाने के बाद आपको जाना है अपने clock and reason पे clock and reason पे जाने के बाद date and time पे आपको जाना है और यहाँ पे आखे है न आपको जो है change date and time पे click कर क्यार अपने जो date and time है न वो change कर लेना है और वो रखना है आपको जनवरी 2019 का और वो क्यों रखना है जनवरी 2019 क्योंकि यह game तो जनवरी 2019 सेलेक्ट करके खेलना और स्टार्ट करना जब आप नहीं खेल रहे हो तो सिंपली आप जो रियल डेट टाइम है वो दुबारा से लगा देना बट गेम खेलते वक्त जो है जनवरी की कोई भी तारीक और 2019 से आपको डालना है और ये तीन सेटिंग करने के बाद म तो यार एक बारी जो है चैनल को सस्क्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और अगर फिक्स नहीं होता है तो यार मेरे को बताना कमेंट में आके क्या दिक्कत आई है और फिक्स हो जाता है तो भी कमेंट में आके मेरे को बताना जरूर कि आर आपका फिक्स हो ग लोदस को अजला झाल में फगाई ठकाल में झाल इम्राद आशी